हेलो स्टूडेंट, आज हम कक्षा आठवीं का एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर थ्री, समांतर रेखाएं। मैं हूं परमानंद पटेल, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN PATEL Classes पर। तो आइए देखते हैं समांतर रेखाएं। इस चैप्टर में क्या-क्या है, एक इंट्रोडक्शन देखते हैं और एक इस चैप्टर का पूरा एक ओवरव्यू देखेंगे, इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर कि समांतर रेखाएं, ये समांतर रेखा होती होता क्या है, इसके बारे में जो है हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं। ये जो है जैसे कि ये ये व्हाइट बोर्ड जो है एक समतल को जो है ये प्रदर्शित करता है। यदि हम कोई एक समतल लेते हैं और उस समतल में एक रेखा खींच देते हैं, ये हो गया एक रेखा। आप जो है बिंदु, रेखा, किरण, रेखाखंड इसके बारे में पढ़ चुके हैं। तो मान लेते हैं ये जो है एक रेखा खींच दिया गया है एल। अब इसी समतल में रेखा एल से चाहे इस तरफ हो या फिर इस तरफ हो, एक निश्चित दूरी पर जो है हम और एक रेखा जो है खींच देते हैं। यह है रेखा एम। तो एक ही समतल में स्थित ऐसी दो रेखाएं जिनको आगे बढ़ाने पर एक दूसरे को कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करते, मतलब यहां पर भी प्रतिच्छेद नहीं कर रहे हैं और आगे बढ़ाने पर भी एक दूसरे को जो है कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करते, तब इस कंडीशन में ये दोनों रेखाएं क्या कहलाएंगे, समांतर रेखाएं कहलाएंगे। तो समांतर रेखा का परिभाषा हम क्या दे सकते हैं, एक ही एक ही समतल में स्थित ऐसी दो रेखाएं जो एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते हैं तथा आगे बढ़ाने पर भी वो कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगे, तो ये दोनों रेखा क्या कहलाएंगे, समांतर रेखाएं। यहां पर दर्शा से दर्शाएंगे कैसे, एल और ये दो खड़ी लाइन डाल देते हैं, ये समांतर को प्रदर्शित करता है, इधर लिख देते हैं एम, तो ये एल समांतर एम कहलाएगा। यहां पर शर्त एक ही होता है कि दोनों रेखाओं को एक ही समतल पर जो है होना चाहिए। तो ये हो जाता है आपका समांतर रेखा की परिभाषा। दूसरा दिया गया इसी में कि समांतर रेखाओं के बीच की दूरी, अगर हम मान लेते हैं यहां पर इन दोनों रेखाओं के बीच की दूरी निकालना चाहते हैं, तो दूरी बोलने से लंबवत दूरी की बात करते हैं। मान लो ये रेखा एम से देंगे तो यहां पर ये जो है लंबवत होना चाहिए, यहाँ यानी कि यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनना चाहिए, या फिर एल से अगर आप खींचते हो एम में तो यहाँ पर जो है 90 डिग्री का कोण जो है बनना चाहिए। तो ये जो दोनों के बीच की दूरी है, मान लो इसको ए और इधर को मैं बी लिख दूं, तो ए बी जो है दोनों रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी कहलाएगा। ठीक वैसे ही अगर बीच में यहां पर ले लें दूरी सी डी, यहां पर ले लें दूरी ई एफ, तो ये सभी जो है दूरी आपस में कैसे होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। अगर वो समांतर हैं एल और एम तो निश्चित रूप से सभी बिंदुओं पर अगर हम ये लंबवत दूरी लेंगे तो कैसा रहेगा, एक समान रहेगा। इसको हम एक समांतर रेखा के गुणधर्म के रूप में इस्तेमाल करते हैं कि दो समांतर रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी हमेशा एक समान होती है। इसके बाद यहाँ पर है समांतर रेखाओं से संबंधित गुणधर्म। इसके बारे में जो है हमको विशेष चर्चा करना है। हमको समांतर रेखाओं से संबंधित गुणधर्म। अब यहाँ पर समांतर रेखाओं से संबंधित गुणधर्म में जो है पहला यह है, एक ही रेखा के दो बिंदुओं पर खींची गई लंबवत रेखाएं परस्पर समांतर होती हैं। ये जो है हमारा पहला गुणधर्म है। अब इसको थोड़ा सा मैं डिटेल में जो है इसको बताता हूं। क्या बोला गया है यहां पर, एक ही रेखा के, मतलब यहां पर जो है कोई भी एक रेखा हम ले लेते हैं, मान लेते हैं ये रेखा है एल, दो बिंदुओं पर, तो यहां पर एक बिंदु मैं ले लेता हूं ए और दूसरा बिंदु ले लेता हूं सी। दो बिंदु पर खींची गई लंबवत रेखाएं, लंबवत रेखा मतलब इस इस बिंदु से ऊपर की ओर एक ऐसी रेखा खींचते हैं जो कि ये रेखा एल में लंब होना चाहिए, यानी कि यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनना चाहिए। मान लेते हैं ये है आपका ए बी, उसके बाद एक दूसरा बिंदु लिए है सी, यहाँ पर भी हम एक लंब रेखा खींच लेते हैं, मान लेते हैं सी डी, तो ये भी यहाँ पर लंबवत है करके कितने अंश का कोण बनेगा, नब्बे अंश का बनेगा। तो खींची गई लंबवत रेखाएं परस्पर समांतर होती हैं। परस्पर समांतर होने का क्या मतलब? ये जो दो रेखा खींचा गया है, एक है ए बी और दूसरा है सी डी, ये दोनों आपस में कैसे होंगे बता रहे हैं, समांतर होंगे। तो ये आपका समांतर रेखा से संबंधित पहला गुणधर्म हो जाता है। अगर कोई एक रेखा है और इस रेखा में जितने भी लंबवत रेखाएं खींचे जाएंगे सब आपस में कैसे होंगे, समांतर। यहाँ पर हमको दो रेखा खींच के बताया गया है, चाहे तो हम ज्यादा भी ले सकते हैं। एक रेखा खींच दिए ए बी, दूसरा खींच दिए सी डी और एक खींच देते हैं इधर और एक खींच देते हैं, तो ये सब यहाँ पे कैसे होंगे, लंबवत होंगे। ये दोनों आपस में समांतर, ये दोनों आपस में समांतर, ये दोनों आपस में समांतर। इस प्रकार से अगर एक रेखा में जितने भी लंबवत रेखा खींचे जाएंगे वो सब आपस में कैसे होते जाएंगे, समांतर होते जाएंगे। दूसरा है इसमें एक ही रेखा के समांतर, एक ही रेखा, तो यहां पर जो है एक रेखा जो है हम खींच देते हैं और मान लेते हैं ये है एल, ठीक। एक ही रेखा के समांतर दो रेखाएं, मतलब ये एल से संबंधित और दो रेखा खींच लेते हैं जो एल के कैसे होना चाहिए, समांतर। तो मान लेते हैं यहां पर एल और एम कैसे खींच दिया गया, समांतर। तो यहां पर एक ही रेखा के समांतर दो रेखाएं बोल रहे हैं, तो एल के समांतर एक हम खींच दिए एम और जो है एक खींच देते हैं एन, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे, एल के समांतर खींचा गया है एम और एल के समांतर खींचा गया है एन, मतलब ये एल और एम समांतर हैं, ये एल और एन भी समांतर हैं, तो उस कंडीशन में ये दोनों एम और एन भी समांतर होंगे, इसका कहने का मतलब है। मैं यहां पर थोड़ा ये के रूप में लिख देता हूं, यदि एल समांतर एन व एल समांतर एम व एल समांतर एन हो तो एम और एन भी आपस में कैसे हो जाएंगे, समांतर हो जाएंगे। मतलब एक रेखा दिया गया है और उस रेखा के समांतर बहुत सारे समांतर रेखा खींच दे रहे हैं, तो वो सभी भी आपस में कैसे हो जाते हैं, समांतर हो जाते हैं। अगला गुणधर्म देखते हैं, तीन समांतर रेखाओं पर, तीन समांतर रेखाओं पर, यहां पर तीन समांतर रेखा हम ले लिए हैं, एल एम एन, ये तीनों जो है समांतर रेखा हैं।
एक तिर्यक रेखा, यहां पर ये P जो है एक तिर्यक रेखा है जो L, M और N को बिंदु A, B और C में प्रतिच्छेद करती है। तो एक तिर्यक रेखा समान अंतःखंड काटती है। अब यह अंतःखंड क्या होता है? यहाँ पर L, M, N को जो है ये एक तिर्यक रेखा P काट रही है, तो यहाँ पर अंतः मतलब ये अंदर वाला भाग और खंड मतलब टुकड़ा। तो ये अंदर वाले में जो है दो टुकड़े हमको प्राप्त होते हैं, कौन कौन से? एक मिल रहा है हमको ए बी और दूसरा मिल रहा है बी सी। अगर ये दोनों जो है समान होंगे, यहाँ पर मैं लिखा हूं L समांतर M समांतर N तथा ए बी बराबर बी सी हो, ये ए बी और बी सी मतलब ये दोनों अंतःखंड अगर समान होते हैं उस कंडीशन में तो दूसरे तिर्यक रेखा भी, यहां पर एक और तिर्यक रेखा दिया गया है क्यू, भी समान अंतःखंड काटेगी। कहने का मतलब ये है L समांतर M समांतर N, ये तीनों समांतर रेखा में एक तिर्यक रेखा P जो है समान अंतःखंड काट रही है ए बी बराबर बी सी। तो ये जो दूसरा तिर्यक रेखा है वो भी समान अंतःखंड काटेगी, यानी कि डी ई और ई एफ को भी कैसे होना पड़ेगा, बराबर होना पड़ेगा। तो यदि L समांतर M समांतर N तथा ए बी बराबर बी सी हो तो डी ई बराबर ई एफ भी होगा। यदि ये बराबर है तो ये भी जो है हमको बराबर प्राप्त होता है। ये है आपका गुणधर्म नंबर तीन। इसी प्रकार इसका चौथा भी इसी टाइप का है, थोड़ा सा परिवर्तन उसमें आपको दिखेगा। यहां पर हम डायरेक्ट बोल दिए हैं समान अंतःखंड, वहां पर आ जाता है समान अनुपात वाला अंतःखंड। चौथा देखते हैं, लगभग तीसरा के जैसे ही है। तीन समांतर रेखाओं पर किसी एक तिर्यक रेखा के द्वारा काटे गए अंतःखंडों का जो अनुपात होता है वही अनुपात अन्य तिर्यक रेखाओं में भी होता है। अब इसको थोड़ा समझते हैं। ये तीन समांतर रेखा है, इस तीन समांतर रेखा को एक तिर्यक रेखा काट रही है, तो यहां पर ए बी और बी सी के बीच में जो अनुपात होगा, अनुपात यानी कि बटे के रूप में लिख सकते हैं, तो ए बी बटे बी सी यानी कि इन दोनों का जो अनुपात हमको प्राप्त होता है, ये बाकी तिर्यक रेखा के लिए भी हमको वही अनुपात जो है प्राप्त होगा। तो यहाँ तीसरा और चौथा में ज्यादा अंतर नहीं है। तीसरा में हम देखे थे ये दोनों अंतःखंड बराबर हैं, तो ये दोनों अंतःखंड भी बराबर होंगे। यहाँ हम देख रहे हैं इन दोनों अंतःखंडों का जो अनुपात हो रहा है, इन दोनों अंतःखंडों का अनुपात भी वही होगा। ये जितने भी <clears throat> गुणधर्म लिखा जा रहा है आप इसको नोट करके लिखिए, एक जगह रहेगा आपको समझ में आएगा। पांचवा है, किसी त्रिभुज में हमने यहाँ पर एक त्रिभुज जो है ले लिया, एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा, यहाँ पर ये एक भुजा है बीसी और इसी के समांतर हम कौन सा खींच दिए हैं, डीई, यानी कि त्रिभुज एबीसी में हमने क्या किया है, बीसी के समांतर खींच दिया है डीई। ठीक है, ये बीसी और डीई दोनों समांतर हैं। अन्य दो भुजाओं को, ये जो रेखा है डीई, अन्य दो भुजाओं को बोलने से कौन सा, एडी और एसी को समान अनुपात में विभाजित करती है। कहने का मतलब अगर ये बीसी के समांतर डीई खींचा गया है तो ये डी एबी को दो भाग में बांट रहा है अलग अलग, तो ये एडी और डीबी इन दोनों का जो अनुपात होगा, ई जो है एसी को दो अनुपात में भाग बांट रहा है, तो ये एई और ईसी ये दोनों जो है आपस में कैसे हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो इसको ध्यान रखिएगा, किसी भी त्रिभुज में एक भुजा के समांतर अगर कोई रेखा खींचा जाए तो ये बाकी जो दो भुजाओं को है समान अनुपात में जो है विभाजित करती है। छठवां देखते हैं, किसी त्रिभुज में किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं, ये एक त्रिभुज ले लिया गया है एबीसी, इसमें भुजा ए बी का मध्य बिंदु है डी, भुजा ए सी का मध्य बिंदु है ई। बोला गया है त्रिभुज में किन्हीं दो भुजाओं, तो ए बी और ए सी का ले लिए, मध्य बिंदुओं को यानी कि डी और ई को मिलाने वाली रेखा, अगर हम ये डी और ई को मिला दें तो हमको रेखा मिलेगा डी ई, तीसरी भुजा के कैसे होती है, समांतर होती है। कहने का मतलब ये है कि अगर ए बी का मध्य बिंदु क्या है डी, ए ई का मध्य बिंदु, ए सी का मध्य बिंदु कौन सा है ई, तो अगर ये डी और ई को मिला दिया जाए तो जो भी हमको समान रेखा प्राप्त होती है डी ई, ये तीसरे वाले भुजा यानी कि बी सी के कैसे हो जाएगा, समांतर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस चैप्टर में समांतर रेखा से संबंधित जो गुण धर्म था ये जो है इतना में कंप्लीट होता है। अगले वीडियो में जो है हम प्रश्नावली के प्रश्न जो है हल करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।